प्यारे विद्यार्थियों, नमस्कार। आशा करती हूँ कि आप सब तंदुरुस्त होंगे और पढ़ाई के प्रति आप सबका उत्साह कायम होगा। आज हम आठवीं कक्षा के विज्ञान का अध्याय पौधों एवं जंतुओं के संरक्षण के बारे में पढ़ेंगे। सबसे पहले बच्चों, हम यह जानेंगे कि आप क्या कुछ जानते हैं। ऐसी कोई तीन पैदावार के नाम बताएँ जो हमें जंगलों से प्राप्त होती है। जंगल में रहने वाले कुछ वन्य जीवों के नाम बताएँ। पादप हमारे लिए क्यों महत्वपूर्ण है? बच्चों, अब हम यह देखेंगे कि हम क्या सीखेंगे। वनोन्मूलन एवं इसके कारण, वनोन्मूलन के परिणाम, वन एवं वन्य प्राणियों का संरक्षण, जैव मंडल आरक्षण, पेड़ पौधे एवं जीव जंतु, विशेष क्षेत्रीय प्रजाति, वन्य प्राणी अभ्यारण्य, राष्ट्रीय उद्यान, रेड डाटा पुस्तक, प्रवास, कागज़ का पुनःचक्रण, पुनर्वनरोपण। बच्चों, सबसे पहले हम वन उन्मूलन के एवं इसके कारण के बारे में जानेंगे। हमारी पृथ्वी पर अनेक प्रकार के पौधे एवं जंतु पाए जाते हैं। ये मानव जाति के अस्तित्व एवं भली प्रकार से रहने के लिए आवश्यक होते हैं। हम जानते हैं कि वनोन्मूलन का अर्थ है वनों को समाप्त करने पर प्राप्त भूमि का अन्य कार्यों में उपयोग करना। वन में वृक्षों की कटाई निम्न उद्देश्यों से की जाती है। कृषि के लिए भूमि प्राप्त करना, घरों एवं कारखानों का निर्माण, फर्नीचर बनाने अथवा लकड़ी का ईंधन के रूप में उपयोग। दावानल एवं भीषण सूखा भी वनोन्मूलन के कुछ प्राकृतिक कारक हैं। बच्चों आओ अब हम वनोन्मूलन के परिणाम को देखें। वनोन्मूलन के कारण पृथ्वी पर ताप एवं प्रदूषण के स्तर में वृद्धि हो रही है। इससे वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड का स्तर बढ़ रहा है। वनोन्मूलन के कारण प्राकृतिक संतुलन भी बिगड़ जाता है। इसके अतिरिक्त बाढ़ तथा सूखे जैसी प्राकृतिक आपदाओं की संभावनाएँ बढ़ जाती हैं। इस प्रकार कम वृक्षों के होने का अर्थ है कार्बन डाइऑक्साइड के उपयोग में कमी आना, जिससे वायुमंडल में इसकी मात्रा बढ़ जाती है। इस तरह कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा के बढ़ने के कारण विश्व उष्णन हो जाता है, जिसको ग्लोबल वार्मिंग कहा जाता है।
पृथ्वी के ताप में वृद्धि के कारण जल चक्र का संतुलन बिगड़ता है और वर्षा दर में कमी आती है, जिसके कारण सूखा पड़ता है। मृदा के गुणों में परिवर्तन आने का मुख्य कारण वनोन्मूलन है। किसी क्षेत्र की मृदा के भौतिक गुणों पर वृक्षारोपण और वनस्पति का प्रभाव पड़ता है। स्मरण करो, हमने पिछली कक्षा में पढ़ा था कि वृक्ष किस प्रकार मृदा पर्दन को रोकते हैं। भूमि पर वृक्षों की कमी के कारण मृदा पर्दन अधिक हो जाता है। मृदा की ऊपरी परत हटने से नीचे की कठोर चट्टानें दिखाई देने लगती हैं। इससे मृदा में ह्यूमस की कमी हो जाती है तथा इसकी उर्वरता भी अपेक्षाकृत कम होती है। धीरे-धीरे उर्वर भूमि मरुस्थल में परिवर्तित हो जाती है। इसे मरुस्थलीकरण कहते हैं। वनोन्मूलन के कारण मृदा की जल धारण क्षमता तथा भूमि की ऊपरी सतह से जल के नीचे की ओर अंतःस्रावण पर भी विपरीत प्रभाव पड़ता है, जिसके परिणाम स्वरूप बाढ़ आती है। इसलिए बच्चों, यह ज़रूरी है कि हम वनोन्मूलन पर काबू करें। बच्चों, आओ अब हम वनों के संरक्षण के कुछ तरीकों के बारे में जानें। क्या आपको पता है कि एक टन कागज़ तैयार करने के लिए पूर्ण रूप से विकसित सत्रह वृक्षों की आवश्यकता होती है? इसलिए हमें कागज़ की बचत करनी चाहिए। कागज़ को पाँच से सात बार पूर्ण चक्कर से दोबारा उपयोग किया जा सकता है। इसके द्वारा हम न केवल वृक्षों को बचाएँगे, वरन कागज़ उत्पादन के उपयोग में आने वाले जल एवं ऊर्जा की बचत भी कर सकते हैं। इसी के साथ-साथ कागज़ उत्पादन के उपयोग में आने वाले हानिकारक रसायनों में भी कमी आएगी। वनोन्मूलन समय काटे गए वृक्षों की पूर्ति के लिए नए वृक्ष लगाने चाहिए। लगाए जाने वाले नए वृक्ष उसी प्रजाति के होने चाहिए जो उस जंगल में पाए जाते हैं। हमें कम से कम उतने वृक्ष तो लगाने ही चाहिए जितने हम काटते हैं। प्राकृतिक रूप से भी वन का पुनर्वनरोपण हो सकता है। यदि वनोन्मूलित क्षेत्र को अबाधित छोड़ दिया जाए तो यह स्वतः पुनर्स्थापित हो जाता है। प्राकृतिक पुनर्वनरोपण में मानव गतिविधियों का कोई स्थान नहीं है। हम अपने वनों को अब तक बहुत अधिक नष्ट कर चुके हैं। यदि हमें अगली पीढ़ी के लिए हरी संपदा बनाए रखनी है तो अधिक वृक्षारोपण ही एकमात्र विकल्प है। हम इसे पुनर्वनरोपण कहते हैं।
बच्चों, अब हम वन एवं वन प्राणियों के संरक्षण के बारे में जानेंगे। जैव मंडल पृथ्वी का वह भाग जिसमें सजीव पाए जाते हैं अथवा जो जीवन यापन के योग्य हैं। जैव विविधता पृथ्वी पर पाए जाने वाले विभिन्न जीवों की प्रजातियां, उनके पारस्परिक संबंध एवं पर्यावरण से संबंध को जैव विविधता कहा जाता है। बच्चों, अब हम जंगलों के संरक्षण के बारे में जानेंगे। वनस्पति जात और प्राणी जात और उनके आवास के संरक्षण हेतु संरक्षित क्षेत्र बनाए गए हैं, जिन्हें वन्य जीव अभयारण्य, राष्ट्रीय उद्यान और जैव मंडल आरक्षित क्षेत्र कहते हैं। इन क्षेत्रों में वृक्षारोपण, कृषि, चारागाह, वृक्षों की कटाई, शिकार, खाल प्राप्त करने हेतु शिकार करने की मनाही होती है। वन्य जीव अभयारण्य वह क्षेत्र जहां जंतु एवं उनके आवास को किसी भी प्रकार के विक्षोभ से सुरक्षित रखा जाता है। अभयारण्य वह स्थान है जहां प्राणियों अथवा जंतुओं को मारना या शिकार करना अथवा पकड़ना पूर्णतः निषिद्ध एवं दंडनीय अपराध है। यह अफसोस की बात है कि संरक्षित वन भी जीवों के लिए सुरक्षित नहीं रहे, क्योंकि इनके आसपास रहने वाले लोग वनों का अतिक्रमण करके उन्हें नष्ट कर देते हैं। राष्ट्रीय उद्यान वन्य जंतुओं के लिए आरक्षित क्षेत्र जहां वह स्वतंत्र रूप से आवास एवं प्राकृतिक संसाधनों का उपयोग कर सकते हैं। जैव मंडल आरक्षित क्षेत्र वन्य जीवन के संरक्षण के लिए बचा कर रखा वह विशाल संरक्षित क्षेत्र है जहां पौधों, जंतुओं और आदिवासियों को पारंपरिक जीवन ढंग के अनुसार जीवित रहने के लिए सुरक्षित रखा जाता है। जैसा कि आप जानते हो कि जैव विविधता का अर्थ है किसी विशेष क्षेत्र में पाए जाने वाले सभी पौधों, जंतुओं और सूक्ष्म जीवों की विभिन्न प्रजातियां। किसी क्षेत्र का जैव मंडल आरक्षित क्षेत्र उस क्षेत्र की जैव विविधता एवं संस्कृति को बनाए रखने में सहायक होता है। किसी जैव मंडल आरक्षित क्षेत्र के अंतर्गत अन्य संरक्षित क्षेत्र, राष्ट्रीय उद्यान एवं वन्य जीव अभयारण्य भी हो सकते हैं। पेड़ पौधे एवं जीव जंतु किसी विशेष क्षेत्र में पाए जाने वाले पेड़ पौधे उस क्षेत्र के वनस्पति जात एवं जीव जंतु प्राणी जात कहलाते हैं। विशेष क्षेत्रीय प्रजाति।
पौधों एवं जंतुओं की वह स्पीशीज जो किसी विशेष क्षेत्र में विशिष्ट रूप से पाई जाती है, उसे विशेष क्षेत्रीय प्रजाति या स्पीशीज कहा जाता है। उदाहरण, उड़ने वाली गिलहरी, जंगली आम। ये किसी अन्य क्षेत्र में प्राकृतिक रूप से नहीं पाई जाती। किसी विशेष प्रकार का पौधा या जंतु किसी विशेष क्षेत्र, राज्य अथवा देश के विशेष क्षेत्रीय हो सकते हैं। उदाहरण, उड़ने वाली गिलहरी पचमढ़ी जैव मंडल आरक्षित क्षेत्र की विशेष क्षेत्रीय प्राणी है तथा जंगली आम इस क्षेत्र का विशेष क्षेत्रीय वनस्पति है। बाघ उन स्पीशीज में से एक हैं जो धीरे-धीरे हमारे वनों से विलुप्त होते जा रहे हैं। वे जंतु जिनकी संख्या एक निर्धारित स्तर से कम होती जा रही है और वे विलुप्त हो सकते हैं, संकटापन्न जंतु कहलाते हैं। डायनासोर एक ऐसे जीव थे जो लाखों वर्ष पूर्व विलुप्त हो चुके थे। कुछ जीवों के प्राकृतिक आवास में व्यवधान होने से उनके अस्तित्व को खतरा पैदा हो गया है। पौधों और जंतुओं के संरक्षण के उद्देश्य से सभी राष्ट्रीय उद्यानों में कड़े नियम लागू किए जाते हैं। मानवीय गतिविधियाँ जैसे चराना, अवैध शिकार, जानवरों को पकड़ना या मारना, जलावन पौधे की लकड़ी या औषधीय पौधे एकत्र करना स्वीकार्य नहीं है। बड़े जंतुओं की अपेक्षा छोटे प्राणियों के विलुप्त होने की संभावना कहीं अधिक है। अक्सर हम सांप, मेंढक, छिपकली, चमगादड़ तथा उल्लू इत्यादि को निर्दयता से मार डालते हैं और पारितंत्र में उनके महत्व के विषय में सोचते भी नहीं हैं। किसी क्षेत्र के सभी पौधे, प्राणी एवं सूक्ष्म जीव अजैव घटकों जैसे जलवायु, भूमि, नदी, डेल्टा इत्यादि संयुक्त रूप से किसी पारितंत्र का निर्माण करते हैं। रेड डाटा पुस्तक वह पुस्तक है जिसमें सभी संकटापन्न स्पीशीज का रिकॉर्ड रखा जाता है। पौधों, जंतुओं और अन्य स्पीशीज के लिए अलग-अलग रेड डाटा पुस्तकें हैं। प्रवास। जलवायु में परिवर्तन के कारण प्रवासी पक्षी प्रत्येक वर्ष सुदूर क्षेत्रों से एक निश्चित समय पर उड़कर आते हैं। वह यहाँ अंडे देने के लिए आते हैं क्योंकि उनके मूल आवास में बहुत अधिक शीत के कारण वह स्थान उस समय जीवन यापन हेतु अनुकूल नहीं होता। ऐसे पक्षी जो उड़कर सुदूर क्षेत्रों तक लंबी यात्रा करते हैं, प्रवासी पक्षी कहलाते हैं।
बच्चों, अब हम इस अध्याय की दोहराई करते हैं।
जैव विविधता का अर्थ है किसी विशिष्ट क्षेत्र में पाए जाने वाले सजीवों की विभिन्न किस्में। विशेष क्षेत्रीय स्पीशीज किसी विशेष क्षेत्र में ही पाई जाती हैं। संकटापन्न स्पीशीज वह स्पीशीज हैं जो विलुप्त होने के कगार पर हैं। वन्य प्राणी अभयारण्य, राष्ट्रीय उद्यान एवं जैव मंडल आरक्षित क्षेत्र ऐसे नाम हैं जो वन एवं वन्य प्राणियों का संरक्षण एवं परिरक्षण हेतु बने हैं। किसी क्षेत्र के सभी पौधे एवं जंतु उस क्षेत्र के वनस्पति जात और प्राणी जात कहलाते हैं। प्रवास वह परिघटना है जिसमें किसी स्पीशीज अथवा प्रजाति का अपने आवास से किसी अन्य आवास में हर वर्ष की विशेष अवधि में विशेषकर प्रजनन हेतु चलना है। पुनर्वनरोपण नष्ट किए गए वनों को पुनः स्थापित करने के लिए रोपण करना है।
बच्चों, अब मैं आपसे कुछ रिक्त स्थानों के बारे में पूछूँगी। उम्मीद है कि आप सबको इनके जवाब आते ही होंगे। मेरा पहला प्रश्न, हमें जंगलों की कटाई करनी चाहिए। तो बताइए क्या है इसका जवाब? गलत, बिल्कुल सही, हमें जंगलों की कटाई नहीं करनी चाहिए। रिक्त स्थान सभी क्षेत्रों के कगार पर पहुँच चुके प्रजातियों का रिकॉर्ड रखती है। तो क्या है इसका उत्तर? रेड डाटा पुस्तक। मेरा अगला प्रश्न, रिक्त स्थान भारत का सबसे पहला आरक्षण सुरक्षित जंगल है। तो इसका उत्तर है सतपुड़ा राष्ट्रीय उद्यान। मेरा अगला प्रश्न, जंगलों की कटाई से मृदा पर्दन होता है। तो बताइए यह कथन सही है या गलत?
सही।
बिल्कुल सही। इसी के साथ हमारा ये अध्याय समाप्त होता है। आशा करती हूँ कि आपको ये अध्याय अच्छे से समझ आया होगा। बच्चों, पढ़ते रहें, तंदुरुस्त रहें एवं सुरक्षित रहें। धन्यवाद।